हेलो फ्रेंज, वेलकम बाक टू माई यूटीज चैनल, आज हुम आए हैं चौक्ति धानी जो पंच्पिला शिम्ला हाई वे पर है, चंडिगर से अराउंड 20 किलो मेटर दूर है, तो यहां पर हम देखेंगे राजस्थानी कल्चर को, राजस्थानी खाना कैसा होता है, राज राजस्थानी कल्चर कैसे होता है, इसे लिए, चोखी धानी, जिसमें चोखी का मतलब है अच्छा और धानी का मतलब है छूटा सा गाउं, तो चोखी धानी मतलब छूटा सा अच्छा सा गाउं, यहां पर आपका स्वागत भी बड़े अदब के साथ किया जाता है, अब हम पहुंचे हैं टिकेट काउंटर यहां की टिकेट है 900 रुपीज जिसमें आपका राजिस्थानी ठाली और कल्चरल एक्टिविटीज रहेगी और उसके अलावा कैमल राइड, हॉर्स राइड और अधर गेम्स एक्टिविटीज वो आपको अलग से पे करना पड़ेगा करते हैं यहां पर शिक अधर अप्रिकाव चिक की लिए छाप ठोड़ा सा विउ दिखाये रहे हैं अरावने की थाटी गुरू जूजी प्रदास की केज़े और बात रही गाथ से प्रदास की यहोगाथा में राड पैक्टी सीमी थाने दराऊ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा राजस्थानी दान अगर आप चाहो तो आप भी उसके राजस्थानी अगर आप चाहो तो आप भी उसके राजस्थानी जोखी धानी आए राजस्थानी कल्चर एक्स्प्लोर के और राजस्थानी ड्रेस ना पहनी तो क्या किया? तो हमने सोचा चलो राजस्थानी ड्रेस ट्राइ करते हैं यह आपको रेंट पे मिल जाएगी और इसको बहन के आप भूम भी सकते हो और यह आपको जुएलरी के साथ रेंट पे मिलेगी 80 रूबीज में अदर बस्वका है बहुति तराइब है यह घखाने करते हैंगी ना पुत भी हाएग आपको जाएगे लेना पुप नहीं है यह लेगाएगे आपको जाएगेगेशाएगे आपको पिर जाले आएगे मिलेगा है कर दो कि अचांग। लग तो, प्छेब। झाल झाल अब हम जाएंगे डिनर करने के लिए जो है राजस्तानी थानी तो यह है अपना डिनर है और यह है हमारी राजस्तानी थानी इसमें इनने हमें दिया है राजस्तानी तड़ी, मटर पनीर, दाल बाती चूर्मा, बेसन गट्टा, मकी की रोटी और सेंपल रोटी, लसन की चटनी, केर सांगरी चो इनकी फेमस दिश है, चावल, पापर और धेर सारा घीन अगले व्लोग के साथ कब तक के लिए, बाई बाई